हेलो दोस्तों, मैं गोविंद वर्मा आज आपको engineering drawing में यूज़ होने वाली lines के बारे में बताने वाला हूं। साथ ही इन lines का उपयोग कहां कहां किया जाता है इनके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो आइए देखते हैं कि लाइन कौन कौन सी और इनके क्या क्या उपयोग हैं।
सब्जेक्ट है engineering drawing और टॉपिक है line and their application, line और उसके उपयोग क्या क्या हैं। फर्स्ट लाइन है कंटिन्यूस थिक लाइन। इसका उपयोग visible outline, object line, visible edge के लिए किया जाता है। यह डार्क और कंटिन्यूस रेखा होती है। इसका उपयोग किसी भी वस्तु की दिखाई देने वाली आउटलाइन और एज को दर्शाने के लिए किया जाता है। इसकी मोटाई 0.5 mm तक होती है। जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाया गया है, एक ऑब्जेक्ट का फ्रंट व्यू बनाने के लिए कंटिन्यूस थिक लाइन का उपयोग किया गया है। सेकंड लाइन है कंटिन्यूस थिन लाइन, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है। इसका उपयोग dimension line, extension line, projection line, hatching line, leader line, thread line में किया जाता है। डायमेंशन लाइन का उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट की डायमेंशन अर्थात विमाण दर्शाने के लिए किया जाता है और डायग्राम में इसे दर्शाया गया है। साथ ही एक्सटेंशन लाइन को भी दिखाया गया है। प्रोजेक्शन लाइन का उपयोग किसी वस्तु के प्रोजेक्शन शो करने के लिए या दर्शाने के लिए किया जाता है। हैचिंग लाइन का उपयोग किसी कटिंग सेक्शन को शो करने के लिए किया जाता है। जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, हैचिंग लाइन 45 डिग्री के कोण पर झुकी हुई होती हैं। समांतर लाइनों के बीच में 0.7 mm से कम का गैप नहीं होना चाहिए। लीडर लाइन का उपयोग किसी भी पार्ट्स के या ऑब्जेक्ट के विवरण को दर्शाने के लिए किया जाता है। यह एक 45 डिग्री पर बनी लाइन होती है जिसका ऊपरी सिरा क्षैतिज होता है। इसी के ऊपर किसी भी पार्ट्स की डायमेंशन या विवरण लिखा जाता है। जैसा कि डायग्राम में दर्शाया गया है, एक सेमी सर्किल की डायमेंशन को भी इसके द्वारा शो किया जा सकता है। थ्रेड लाइन का उपयोग किसी भी नट, बोल्ट आदि पर बनी चूड़ियों को दर्शाने के लिए किया जाता है। कंटिन्यूस थिन लाइन की मोटाई 0.2 mm तक होती है। थर्ड लाइन है continuous thin free hand line. इन लाइनों की मोटाई 0.2 mm तक होती है। इन्हें शॉर्ट ब्रेक लाइन भी कहा जाता है। इन लाइनों का उपयोग अनियमित बाउंड्री को दर्शाने के लिए किया जाता है। कम दूरी को दर्शाने के लिए भी फ्री हैंड रेखाएं बनाई जाती हैं। डायग्राम में continuous thin free hand line को दिखाया गया है तथा इसके उपयोग को भी दिखाया गया है। फोर्थ लाइन है continuous thin straight with zigzag. इस प्रकार की लाइनों को लॉन्ग ब्रेक लाइन भी कहा जाता है। इन लाइनों की मोटाई 0.2 mm तक होती है। इस प्रकार की लाइन पतली होती हैं और बीच में जिग जैग बने होते हैं। किसी बड़े ऑब्जेक्ट को ड्राइंग शीट पर दर्शाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है।
फिफ्थ लाइन है डैश थिक लाइन। जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, इसका उपयोग हिडन एज और हिडन आउटलाइन को दर्शाने के लिए किया जाता है। अर्थात किसी भी ऑब्जेक्ट का ऐसा पार्ट जो हमें दिखाई नहीं दे रहा उसे दर्शाने के लिए डैश लाइन का उपयोग किया जाता है। जैसा कि डायग्राम में एक ऑब्जेक्ट दिखाया गया है, इसकी जो लाइन हमें शो नहीं हो रही उसे शो करने के लिए डैश लाइन का उपयोग किया जाता है। इनकी मोटाई 0.3 mm होती है। सिक्स्थ लाइन है dash thin line. Dash thin line को डायग्राम में दिखाया गया है। इसका उपयोग भी हिडन एज और हिडन आउटलाइन को शो करने के लिए किया जाता है। अर्थात किसी भी पार्ट के ऐसे हिस्से को दर्शाने के लिए डैश लाइन का उपयोग किया जाता है जो कि दिखाई नहीं देता। डायग्राम में एक सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट दिखाया गया है जिसमें डैश लाइन का उपयोग किया गया है। सेवन्थ लाइन है चैन थिन लाइन। जैसा कि डायग्राम में चैन थिन लाइन को दिखाया गया है, इसका उपयोग सेंटर लाइन के लिए किया जाता है। सेंटर लाइन लॉन्ग डैश और शॉर्ट डैश से मिलकर बनी होती है, जिसका अनुपात 6:1 या 4:1 होता है। इसकी मोटाई 0.2 mm होती है। सेंटर लाइन हमेशा लॉन्ग डैश से ही ख़त्म होनी चाहिए। लाइन ऑफ सिमेट्री में भी चैन थिन लाइन का उपयोग किया जाता है। लाइन ऑफ सिमेट्री का अर्थ है कि किसी शेप या ऑब्जेक्ट के सेंटर से गुजरने वाली वह लाइन जो उस शेप या ऑब्जेक्ट को दो समान भागों में विभाजित करती है। एट्थ लाइन है चैन थिक लाइन। जैसा कि डायग्राम में चैन थिक लाइन को दिखाया गया है, चैन थिक लाइन का उपयोग किसी सरफेस पर विशेष उपचार जैसे इलेक्ट्रोप्लेटिंग, पॉलिश आदि को दर्शाने के लिए किया जाता है। इनकी मोटाई 0.5 mm तक होती है। नाइन्थ लाइन है chain thin thick at end. यह चैन थिन लाइन की तरह ही होती है, बस इसके सिरों को डार्क किया जाता है। इस लाइन की मोटाई 0.3 mm होती है। इसका अनुपात 6:1 या 4:1 होता है। यह लॉन्ग डैश और शॉर्ट डैश से ही मिलकर बनी होती है। कटिंग प्लेन को शो करने के लिए chain thin thick at end line का उपयोग किया जाता है। सीधी होने के साथ साथ यह जिग जैग भी होती है। जहां इन्हें मोड़ते हैं वहां लाइन को डायरेक्ट किया जाता है। ऐसा ऑफसेट सेक्शन में किया जाता है। डायग्राम में हैचिंग लाइन को भी दर्शाया गया है। टेंथ लाइन है chain thin double dash. Chain thin double dash line को डायग्राम में दिखाया गया है। इसकी मोटाई 0.2 mm होती है। इस लाइन का उपयोग मूवेबल पार्ट्स की एक्सट्रीम और अल्टरनेट पोजीशन को दर्शाने के लिए किया जाता है। डायग्राम में इसके उपयोग को दर्शाया गया है।
I hope guys कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा ताकि आपको आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।